Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप सभी के लिए, पूरी देख लेना क्योंकि यहाँ पे करियर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ugc ने जैसे पहले ugc में बात चल रही थी कि बिना NET और PhD या विदाउट PhD आप assistant professor बन सकते हैं, पहले हटाया ये रूल, फिर लगाया, दोबारा से हटा दिया है। तो बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट क्या आया है, नया नोटिस आया आपका जो पब्लिश हुआ है आपका थर्टी सितंबर को पब्लिश हो गया था नोटिस, जिसमें आपका लिखा हुआ है letter guideline for engaging practice in university and colleges, जिसमें आप कैसे प्रैक्टिस कर सकते हो विदाउट NET और PhD. तो उसके बारे में बात कर लेते हैं, कैसे आपको हायर किया जाएगा, क्या आपको सैलरी मिलेगी, क्या आपका रिटन एग्जाम होगा नहीं होगा, कितने टाइम पीरियड के लिए आप इसमें अपॉइंट किए जाएंगे, तो सभी के बारे में बात करते हैं। तो जो सब्जेक्ट है इस नोटिस का वो है गाइडलाइन फॉर एंगेजिंग, एक नई पोस्ट इन्होंने क्रिएट की है जिसका नाम है professor of practice in university and college. ये आपका पोस्ट का नाम रहेगा प्रोफेसर इन प्रैक्टिस। तो ये आपको छोटा सा नोटिस है। बात करते हैं कंप्लीट गाइडलाइन की, थ्री टू फोर पेज इसका है। मैं कम मैं शॉर्ट में आपको बताऊंगा, बाकी आप बाद में इसे वीडियो के बाद डायरेक्ट पूरा पढ़ लीजिएगा। तो बात कर लेते हैं क्या कौन सी आपकी पोस्ट इसमें बनी है, कैसे आप इसमें काम करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है academic institution through a new category of position, नई पोजीशन बनी है आपकी जिसे कहा गया है professor of practice, they will take real world practice, ठीक है, and experience into the classroom. जो प्रोफेसर प्रैक्टिस होंगे ये डायरेक्ट प्रैक्टिकल चीज़ें बताएंगे क्लासरूम में जाके, काफ़ी चीज़ें एजुकेशन है, फैकल्टी रिसोर्सेज के ऊपर। तो क्या ऑब्जेक्टिव्स रहेंगे ये आप देख लेना। मैं बात करता हूँ क्या इनकी एलिजिबिलिटी रहेगी, कैसे इनका रखा जाएगा और कोई NET PhD नहीं चाहिए और कितने नंबर ऑफ पोजीशन में ये रखे जाएंगे वो बात कर लेते हैं। जो पोस्ट है आपकी the the number of professor of practice in H I E higher education institute H E I at any point in time should not exceed ten percent of the post of H E I, ठीक है। अगर किसी UNIVERSITY में फिफ्टी पोस्ट आ रही हैं टोटल assistant professor professor की, तो उन पोस्टों में से टेन परसेंट जो हायर किए जाएंगे वो प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस किए जाएंगे। नहीं, फिफ्टी का टेन परसेंट कितना हो गया, five number of position professor of practice के लिए होंगे जो विदाउट NET और PhD के लिए हायर किए जाएंगे, ठीक है। तो कैसे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा इनका, क्या टाइम ऑफ पीरियड रहेगा, उसकी बात कर लेते हैं। तो ये जो प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस है वो कोई पार्ट टाइम या फुल टाइम नहीं रहेगा, ये कुछ फिक्स टाइम के लिए रखा जाएगा जिनकी सैलरी वगैरह डिसाइड गवर्नमेंट नहीं करेगी, वो कॉलेज ही अपनी तरफ से सैलरी वगैरह इनकी डिसाइड करेगा या वाइस चांसलर सैलरी डिसाइड करेगा, ठीक है। जो इनका टेन्योर होगा जॉब का, the engagement may be initially for up one year, शुरू में वन ईयर का रहेगा, at the end of initial engagement और subsequent extended of three year, ठीक है। और अगर कॉलेज चाहे तो एक साल और इंक्रीज कर सकता है। तो मैक्सिमम जो टेन्योर रहेगा वो चार साल से ऊपर इन्हें हायर नहीं कर सकता कोई कॉलेज, चार साल के बाद इन्हें छोड़ना होगा। तो मैक्सिमम फोर ईयर से ऊपर ये जॉब नहीं कर सकते प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस में आप। अब बात करते हैं कौन हायर किया जाएगा, क्या इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कैसे इन्हें रखा जाएगा, ठीक है, प्रोफेसर प्रैक्टिस में। तो यहाँ पर लिखा हुआ है एलिजिबिलिटी, सेकंड पॉइंट पर बात कर लेते हैं। तो लिखा हुआ है एक्सपर्ट, कुछ एक्सपर्ट रख जाएंगे who have made remarkable contribution in the their profession, जो अपने फील्ड ऑफ प्रोफेशन में जिन्होंने काफ़ी अच्छा काम करा है, such as engineering, science, technology, entrepreneurship, commerce, social sciences में, media, literature and fine art, civil service. अगर कोई सिविल सर्विस में काम कर रहा है और उसे छोड़कर उसे प्रोफेसर बनना है प्रोफेसर प्रैक्टिस में, तो वो भी आ सकता है।
armed forces, legal profession, community and development, Panchayati Raj, rural development, water harvesting, organic farming, small green energy. तो काफ़ी ये फील्ड है, इन फील्ड में आपने अच्छा काम करा है। Those who have proven expertise, और उनके पास इस फील्ड की एक्सपर्टीज है, specific professional role with at least fifteen years of service. In field में जिन्होंने अपने फिफ्टीन ईयर्स दिए हैं सर्विस में और एक्सपीरियंस उन्हें फिफ्टीन ईयर का है, तो वो लोग प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस में हायर किए जाएंगे। Preferably at a senior level will be eligible for professor of practice. ठीक है, जिन्होंने इस फील्ड में एक्सपर्टीज फिफ्टीन ईयर की ली है तो उन्हें प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस में हायर किया जाएगा, जिनको नेट और PhD की कोई भी नीड नहीं होगी, विदाउट नेट और PhD आ सकते हैं। बाकी जिन्होंने नेट और PhD करी है वो assistant professor के अप्लाई करेंगे, और जितनी भी पोस्ट आएंगी assistant professor की नेट और PhD के बेसिस पर, उनमें से नंबर ऑफ पोजीशन में से टेन परसेंट जो हायर किए जाएंगे वो प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस हायर किए जाएंगे। तो यहाँ पर ये सब लिखा हुआ है, और इनका जो मैक्सिमम टेन्योर रहेगा फोर ईयर से ऊपर नहीं हो सकता। The engagement of professor practice will be a fix term, एक फिक्स टर्म रहेगा। uh, तो जिन्हें भी एक्सपीरियंस हो गया है दस बारह साल का, या अभी वो तीन साल और काम करना चाहते हैं, तो उसके बाद वो प्रोफेसर प्रैक्टिस में आ सकते हैं। बट uh, ये परमानेंट हायर नहीं किए जाएंगे, इनकी सैलरी कोई फिक्स नहीं होगी, कॉलेज ही फिक्स करेगा कितनी सैलरी देनी है। और ये इन इसलिए इन्हें ugc net higher कर रहा है क्योंकि इनके जो एक्सपीरियंस है, फील्ड एक्सपीरियंस, जो एक्सपर्टीज़ है इनके फील्ड में, उनको ये सीधे क्लासरूम में इंगेज कर सके, क्लासरूम में बता सके कि क्या क्या प्रैक्टिकल लाइफ नॉलेज होती है, कैसे प्रैक्टिकल वर्क किया जाता है, कैसे फील्ड वर्क किया जाता है। तो डिटेल जो एक रियल वर्क है फिफ्टीन ईयर में जो करके आएंगे उसकी नॉलेज ये आपको एक क्लासरूम में देंगे। इसलिए professor of practice higher education institute में हायर किए जा रहे हैं, जिनके लिए नेट और PhD भी कोई भी डिमांड नहीं रखी गई है। बाकी जो जिन्होंने नेट कराया, PhD कराया, उनके तो वैकेंसी आएंगी ही। बाकी अभी एक नोटिस और आया है कि जो दो हज़ार तेईस तक बोल रहे हैं कि कि विदाउट PhD आप assistant professor के लिए अप्लाई कर सकते हो, उसका भी मैं कल देखूंगा एक बार, उसका पीडीएफ रीड करेंगे। बाकी ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, जो जिनका एक्सपीरियंस अच्छा खासा हो गया है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एक बार पीडीएफ को आप कंप्लीट रीड कर लीजिएगा, इस पीडीएफ को, इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। तो जिनके पास फिफ्टीन ईयर का एक्सपीरियंस, मैं और बता दूं, जिनके पास फिफ्टीन ईयर का एक्सपीरियंस है सच एज फील्ड में, साइंस, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी, हेल्थ वगैरह में, तो वो प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस के लिए हायर किए जाएंगे। Guideline for engaging professor practice in college and universities में हायर किए जाएंगे। ठीक है, जो N E P national education policy दो हज़ार बीस में इसके बारे में बात की गई थी, उसे अब अप्लाई किया जा रहा है। लाइक वोकेशनल एजुकेशन टाइप का एक चीज़ होंगी जो आपकी एजुकेशन को स्ट्रेंथ देंगी। ठीक है, तो और ये चीज़ होंगी। बाकी कोई क्वेरी होगी तो आप इस कमेंट में पूछ लेना, और इंस्टाग्राम पर लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर आप मुझसे पूछ सकते हो कोई क्वेरी अगर आपकी होगी इन चीज़ों को लेके। बाकी इसका मैं पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। ठीक है, बाकी जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.